हमारे इंस्टीट्यूट में हम training भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे home appliance repairing and maintenance में AC, fridge, washing machine, oven, geyser, chimney, water purifier, gas stove, ये सारे अप्लायंसेस का हम 100% प्रैक्टिकल के साथ में course कंडक्ट करते हैं। अगर आपको भी हमारे साथ में course अगर ज्वाइन करना है तो हमें कांटेक्ट कीजिए।
Brothers Technical Institute से मैं देवेश खाड़े। आज हम देखेंगे जैसे इसे OTG कहते हैं, तो OTG में ही जैसा Pizza Oven जो होता है कंसेप्ट, तो Pizza Oven है ये, तो इसमें हम देखेंगे इसका वर्किंग कैसा होता है Pizza Oven का। उसके बाद में वर्किंग हो रहा है तो इसमें पार्ट्स कैसे लगे हैं, कहाँ पे लगे हैं, और उसके पार्ट्स का टेस्टिंग ये देखेंगे। जैसे ये Pizza Oven है तो Pizza Oven ये जो है वो बेकरीज में यूज़ किया जाता है। उसी के साथ साथ ये जैसे पिज़्ज़ा शॉप हो गई वहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं। उसी के साथ साथ जैसे होटल हो गया तो होटल में भी यूज़ किया जाता है। ये OTG oven काफ़ी वाइडली यूज़ होने वाला सेगमेंट है, इसे हम Grill Oven भी कह सकते हैं। तो OTG मतलब oven टोस्टर grill, ये इसका मीनिंग है। तो इसे हम वैसे अगर देखा जाए तो बेसिकली ये Grill Oven ही है, पर जैसे Pizza Oven इसलिए कहते हैं कि जैसे पिज़्ज़ा शॉप में यूज़ कर रहे हैं इसलिए Pizza Oven कहते हैं, या इसे बेकरी प्रोडक्ट को भी जैसा बेक करने के लिए या grill करने के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी हम ये oven देख रहे हैं तो oven का पहले तो हम वर्किंग देख लेते हैं। जैसे वर्किंग हम oven का देखते हैं तो जैसे ये बीच का इसका डोर है, इसे नीचे पुल करने से ये ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद में जैसे यहाँ पे रैक रखने को, जैसे ट्रे रखने को जगह बनी हुई होती है, ट्रे रखने को मतलब जैसा नीचे का प्लेटफॉर्म हो गया, उसी के साथ साथ बीच का प्लेटफॉर्म हो गया, इस तरीके से हम ट्रे डाल के उसके ऊपर एक तो आप जैसा पिज़्ज़ा भी उस पर कुक कर सकते हैं, उसी के साथ साथ आपको अगर लग रहा है बेकरी के आइटम, उसी के साथ साथ बेकरी के आइटम भी इसमें आप कर सकते हैं। तो इसलिए इसलिए OTG oven कहते हैं। उसके बाद में अगर इसमें आगे बढ़ते तो इसमें देखते हैं कि ये किस प्रोसेस पे वर्क करता है। इसमें OTG में अगर देखा जाए तो ये जो सिंपल oven है इसमें grill के लिए सिर्फ एलिमेंट दिए गए होते हैं। एलिमेंट मतलब हीटिंग रॉड जो होते हैं वो यूज़ किया गया होता है, उससे हीट करने के बाद में हम इसमें कुकिंग करते हैं। अभी हीटिंग रॉड हमने जो इसमें यूज़ किए हैं एलिमेंट, तो ये देख लेंगे एलिमेंट कहाँ लगे हैं इसके। जैसे एलिमेंट इसमें लगे हैं तो जैसे एलिमेंट इसके बेस के बॉटम के प्लेटफॉर्म पे लगे हैं, उसके बाद में मिडल प्लेटफॉर्म पे भी लगे हैं, उसके बाद में अपर प्लेटफॉर्म भी लगे हैं। जिस वजह से जैसे अगर बेकरी में यूज़ कर रहे हैं तो इसमें कैसा है, नीचे से ऊपर से अगर हीट हम देते हैं कोई भी, मतलब केक अगर बनाना है या पिज़्ज़ा बनाना है तो काफ़ी अच्छे तरीके से कुक होता है। तो इस तरीके से ये OTG oven है। तो OTG oven में एक बार देख लेते हैं कि जैसे इसमें एक तो हमें OTG oven में टाइमर दिया गया होगा, टाइमर हो सकता है 60 मिनट तक की भी हो सकता है, डिपेंड करता है आपका रिक्वायरमेंट क्या है, उस हिसाब से हम इसमें टाइमर लगा सकते हैं। टाइमर के बाद में इसमें जैसा टेम्परेचर सेंस करने के लिए और टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए एक टेम्परेचर का नॉब दिया गया होता है, जिसमें हम थर्मोस्टेट यूज़ करते हैं। जो थर्मोस्टेट हो सकता है जैसे रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर थर्मोस्टेट हमारा सेट किया होगा, मतलब रिक्वायरमेंट कितनी है, रिक्वायरमेंट हो सकता है कि हमें रिक्वायरमेंट सिर्फ 300 डिग्री सेल्सियस की है, तो उसके हिसाब से अगर डिज़ाइन करना है तो उसके हिसाब से भी डिज़ाइन हो सकता है।
अगर हमारा रिक्वायरमेंट 500 डिग्री सेल्सियस का है तो उसके लिए भी हम अगर otg बनाते हैं तो डिपेंड करता है सारा हमारा, जैसे थर्मोस्टेट होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि हमें कितने टेम्परेचर डिग्री के लिए otg चाहिए है। इसमें 800 डिग्री तक भी आता है, हो सकता है आपको अगर मॉडिफाई करना है तो उससे भी ज़्यादा आप बना सकते हैं। तो ये otg होता है रिक्वायरमेंट के हिसाब से कितना आपको बड़ा बनाना है या कितना छोटा बनाना है या कैसे कस्टमाइज करना है, इस हिसाब से otg ये बना सकते हैं। उसके बाद में जैसे इसमें एक सिलेक्टर स्विच भी होता है या कहीं कहीं इसमें ऑन ऑफ स्विच भी होता है। सिर्फ इसमें सिलेक्टर स्विच इसलिए दिया गया होता है, जैसे इसमें मैंने आपको बताया कि बॉटम लेवल में भी इसमें एलिमेंट लगाया है, उसके बाद में मिड लेवल पे भी इसमें एलिमेंट लगाया है, उसके बाद में अपर साइड में भी एलिमेंट इसमें लगाया गया है। तो हमें एट अ टाइम कितने एलिमेंट इसके ऑन रखना है या कितने एलिमेंट इसके ऑफ रखना है, मतलब अगर मुझे, मैं चाहूँ तो मैं सिर्फ ऊपर का भी एलिमेंट ऑन रख सकता हूँ, अगर मुझे चाहिए तो मैं सिर्फ बीच में का भी एलिमेंट ऑन रख सकता हूँ, अगर मुझे चाहिए तो सिर्फ मैं बॉटम का भी एलिमेंट ऑन रख सकता हूँ। हाँ, अगर मुझे ऐसी कंडीशन चाहिए जिसमें मुझे अपर और बॉटम, जैसे ऊपर और नीचे, ये दोनों साइड के अगर एलिमेंट ऑन रखना है तो वो भी सिलेक्टर स्विच से हम कंट्रोल कर सकते हैं, इसलिए इसमें सिलेक्टर स्विच दिया गया होता है। कहीं कहीं इसमें जैसे इसमें तीन नॉब दिए गए, कहीं एक इसमें एक्स्ट्रा नॉब भी रह सकता है जो ऑन ऑफ का वर्किंग करता है। इसमें ऑन ऑफ के वर्किंग के लिए दिया नहीं गया है, पर हो सकता है अगर आपको कस्टम मेड आप कर रहे हैं तो उसमें ऑन ऑफ का भी आप उसमें जैसा रोटर स्विच उसमें लगा सकते हैं। अभी जैसा हमने इसमें देखा है इसका वर्किंग क्या है, क्यों इसे यूज़ कर रहे हैं, अभी इसमें हम ये देखेंगे कि जैसे पार्ट्स लगे हैं तो इसमें पार्ट्स कौन-कौन से लगे हैं, कहाँ लगे और कितने एलिमेंट इसमें लगे हुए हैं। अभी जैसे हम otg इसमें जो लगे हुए हैं पार्ट्स है तो पार्ट्स देखेंगे। पहले तो हम एलिमेंट्स देखेंगे, इसमें एलिमेंट्स किस तरह से लगाए गए हैं और कहाँ कहाँ पे लगाए गए हैं। जैसे एलिमेंट्स की अगर हम बात करते हैं तो इसमें बॉटम लेवल पे, मतलब सबसे नीचे लेवल पे एलिमेंट लगाए गए हैं, मतलब इसमें दो एलिमेंट लगाए गए हैं नीचे में, और बीच में भी एक एलिमेंट लगाया गया है जो मिडल एलिमेंट है, तो ये एक लगाया गया है। उसके ऊपर जैसे ऊपर साइड में अगर देखते हैं हम तो यहाँ पे भी दो एलिमेंट लगाए गए हैं, तो कुल मिला के इसमें पांच एलिमेंट लगाए गए हैं। तो ये पांच एलिमेंट इस तरीके से प्लेस है। और इसमें जैसे हम ट्रे रखते हैं, जैसे पिज़्ज़ा के लिए ट्रे रखना है तो एक साथ इसमें जैसे आठ पिज़्ज़ा हो सकते हैं, है ना। अगर आठ पिज़्ज़ा हो सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं हम इसमें, जैसा एक ट्रे यहाँ पे आ गया, दूसरा ट्रे यहाँ पे आ गया। अगर हम इसे स्टार्ट करते हैं ये तो हर डायरेक्शन से उसे हिट करेगा, ऊपर से भी हिट करेगा, बीच में, बीच में से जो करेगा वो नीचे से उसे हिट करेगा, और बीच का जो नीचे के ट्रे को है ऊपर से भी हिट करेगा, और इसके नीचे में भी एलिमेंट दिया गया है। तो इस तरीके से इसमें एलिमेंट की प्लेसिंग दी गई है। तो otg में एलिमेंट ऐसा भी हो सकता है कि जब कहीं पे तीन एलिमेंट यूज किए गए हो सकते हैं, कहीं पे सिर्फ दो एलिमेंट यूज किए गए हो सकते हैं। डिपेंड होता है otg कितना बड़ा है और किस पर्पस के लिए हम उसे यूज़ कर रहे हैं और कितने डिग्री तक के हमें उसे रीच करना है, उसके हिसाब से एलिमेंट इसमें प्लेस किए गए होंगे। तो इस तरह इसमें एलिमेंट प्लेस किए गए हैं। इसके बाद हम इसमें देखते हैं कि कौन-कौन से और पार्ट लगे हैं जो एलिमेंट को ऑपरेट करते हैं। मतलब टेम्परेचर रीच होने के बाद में कट होना चाहिए, उसके बाद में टाइमिंग खत्म होने के बाद में ऑफ होना चाहिए, उसके बाद में हमें किस तरीके से कौन सा एलिमेंट किस समय पे ऑन रखना है, तो उसके लिए कौन सा जैसा सिलेक्टर स्विच जो यूज़ करते हैं वो कहाँ पे दिया गया है।
एलिमेंट देखने के बाद में जैसे मैंने आपको बताया थर्मोस्टेट है, सिलेक्टर है, उसके बाद में टाइमर है। तो एक बार उसे खोल के देख लेते हैं कहाँ से खुलता है। उसके बाद में जैसे इसमें इंडिकेटर्स दिए हैं कौन सा एलिमेंट स्टार्ट है, जैसे अपर एलिमेंट स्टार्ट है तो इसमें अपर साइड में दिया गया है, ऊपर साइड में। अगर मिडल स्टार्ट है तो इसमें जैसे बीच का दिया गया है एलईडी। उसके बाद में जैसे अगर बॉटम का स्टार्ट है, जैसे नीचे का एलिमेंट स्टार्ट है तो उसमें नीचे का दिया गया है। एलिमेंट मतलब हीटिंग एलिमेंट, मतलब हीटिंग रॉड भी उसे बोल सकते हैं। तो एक बार इसे देख लेते हैं। और ये खुलता है साइड से ही खुलता है, जहाँ पे ये लगा होगा पैनल उसी के बाद से इसे, इसे खोलना भी है। तो इसे पहले चार स्क्रू इसके खोल लेते हैं, उसके बाद में इस पैनल को खोल लेना है हमें। जैसे कोई भी अगर OTG हमारा बड़ा सेगमेंट का अगर OTG होता है तो OTG का ये खोलने के बाद में जैसे इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नीचे में हमारा टाइमर लगा हुआ है, उसके ऊपर सिलेक्टर स्विच लगा हुआ है, उसके ऊपर ये थर्मोस्टेट लगा हुआ है, जिससे हम हीटिंग हमारी कंट्रोल करते हैं, हमें कितने डिग्री सेल्सियस तक इसे रीच कराना है। तो ऊपर हमारा थर्मोस्टेट है, नीचे हमारा सिलेक्टर है, उसके नीचे हमारा टाइमर है। और उसमें जैसे एलिमेंट्स आप देख सकते हैं तो एलिमेंट्स के यहाँ पे जैसे पॉइंट्स बने हुए हैं, कहाँ पे हमें न्यूट्रल देना है और कहाँ पे हमें जैसे फेज देना है। अभी जैसे इसमें हमने पार्ट्स देख लिए कहाँ पे लगे हैं, उसके बाद में अभी इसमें हम ये देख रहे हैं कि हमारे जो पार्ट्स लगे हैं, जैसे थर्मोस्टेट लगा है, सिलेक्टर स्विच लगा है, है ना, उसके बाद टाइमर लगा है, ये हमारा वर्किंग में है नहीं है कैसे चेक करेंगे इसमें देखेंगे। उसके बाद में जैसे एलिमेंट्स लगे हैं तो एलिमेंट्स की जो जैसे वायरिंग की गई है तो न्यूट्रल तो सबको लूपिंग में कॉमन कर दिया है। उसके बाद में जितने भी तीनों लाइट लगे हैं उसको भी न्यूट्रल जो दिया है एक लूप में जाके कॉमन करके न्यूट्रल दे दिया है। बाद में जैसे अपर साइड का जो लाइट है, जैसे अपर में जो एलिमेंट लगे हैं तो यहाँ पे अगर हमें फेज देना है तो सिलेक्टर स्विच में अगर हम वन सिलेक्ट करते हैं तो वन सिलेक्ट करने के बाद में इसका जो पहला पॉइंट है वहाँ से सप्लाई चले जाता है थर्मोस्टेट में। पहले तो थर्मोस्टेट में जाने के बाद में वो सप्लाई हमारा जा रहा है, फिर जैसे एलिमेंट ये ऊपर के एक एलिमेंट में हो गया, उसी के साथ साथ लूप देके उसका फेस दूसरे एलिमेंट में भी दिया है। अभी उसके बाद में जैसे सिलेक्टर स्विच को हम टू पे सिलेक्ट करते हैं तो टू पे सिलेक्ट करने के बाद में अपर साइड में जैसे ऊपर साइड का और मिडल साइड का जैसे बीच में का, ये दोनों एलिमेंट स्टार्ट हो जाते हैं टू पे जब सिलेक्टर स्विच करते हैं, हम सिलेक्ट करते हैं। अभी इसमें जब हम चेक करेंगे तो फिर से जैसे इसका जो फेज जाता है टू और वन से फिर से थर्मोस्टेट के जरिए फिर जाता है इसमें। उसके बाद में अगर हम इस पे थ्री पे सिलेक्ट करते हैं इस स्विच को, थ्री पे सिलेक्ट करने के बाद में ऊपर के, मिडल के और बीच में के ये सारे था इसमें एलिमेंट स्टार्ट हो जाते हैं। अभी अगर हम टाइमर की अगर बात करते हैं तो टाइमर जैसा प्राइमरी जैसे हमारे पास में सप्लाई आता है पहले पावर से, सप्लाई आने के बाद में सप्लाई डायरेक्ट इसमें हम दे रहे हैं टाइमर पे, उसके बाद में हमारा सप्लाई आ रहा है इसमें थर्मोस्टेट में। थर्मोस्टेट में जाने के बाद में जैसे थर्मोस्टेट से भी सप्लाई हमने इसमें दिए हैं, उसके साथ साथ जैसे सिलेक्टर स्विच हम सिलेक्ट कर रहे हैं तो उसके जरिए भी सीरीज में कनेक्शन देते हुए थर्मोस्टेट से हमने इस एलिमेंट्स में कनेक्शन दिए हैं। अभी जैसे हम इसे चेक करते हैं तो हम जैसे कंटिन्यू टेस्टर अगर यूज़ करते हैं लाइट वाला, तो लाइट वाला कंटिन्यूटी टेस्टर अगर यूज़ करते हो तो इसमें हम एलिमेंट चेक कर सकते हैं कि हमारे एलिमेंट वर्किंग में है या नहीं है, या एलिमेंट हमारे बॉडी शॉर्ट तो नहीं है, ये भी हम देख सकते हैं। पर मेजर केसेस में एलिमेंट बॉडी शॉर्ट है या नहीं है ये कंटिन्यूटी टेस्टर से भी पता हमें नहीं चलता है, तो हम इसे ऐसे भी चेक कर सकते हैं, सीरीज लैम्प से भी इसे हम चेक कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर ट्रिपिंग का प्रॉब्लम आता है तो इसमें जैसे मेनली जो प्रॉब्लम आता है वो आता है हमारे एलिमेंट में। तो पहले तो हम कंटिन्यूटी से हम चेक कर लेते हैं कि हमारे सारे एलिमेंट ओके है कि नहीं है। जैसे भी बीच में के एलिमेंट हम चेक करते हैं तो बीच का एक ही एलिमेंट लगाए चेक करते हैं, देखिए कंटिन्यूटी आ रही है, मतलब ये एलिमेंट ओके है। एलिमेंट पे लगाने के बाद एक पॉइंट हम बॉडी पे देख लेते हैं, तो बॉडी पे तो इसका ग्लो नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये बॉडी शॉर्ट नहीं है। अभी जैसे अपर में दो दिए गए हैं, ऊपर में, ऊपर साइड में जो दी गई है टॉप में, तो उसे भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए चेक करने के बाद में ये भी एलिमेंट हमारा ओके दिखा रहा है। उसके बाद में ये भी एलिमेंट हम चेक कर लेते हैं ऊपर का, ऊपर में दो एलिमेंट लगे हैं तो ये भी एलिमेंट ओके है हमारा, बीच का भी ओके और ऊपर का भी ओके है। इसमें बॉटम का एलिमेंट हम चेक कर लेते हैं एक बार, तो बॉटम का एलिमेंट भी हमारा ओके है। बॉटम में भी दो एलिमेंट दिए गए डाउन साइड में, नीचे साइड में, तो दोनों एलिमेंट बॉटम के भी ओके है। अभी हमें ये चेक करना है, जैसे सिलेक्टर स्विच हम अगर वन पे सिलेक्ट करते हैं तो वन पे सिलेक्ट के करने के बाद में सिर्फ ऊपर के अगर ऑन होना है तो सिर्फ एक ही पॉइंट पे हमें सप्लाई चाहिए। अगर उसके बाद में दो पॉइंट पे अगर सप्लाई आ रहा है मतलब सिलेक्टर स्विच में प्रॉब्लम है। उसी के साथ साथ इसे टू पे अगर सिलेक्ट करते हैं तो ऊपर दो ही जलना चाहिए, मतलब ऊपर का रो और बीच में का रो। अगर वो जलने के बाद में थर्ड पॉइंट पे अगर सप्लाई आ रहा है, कंटिन्यूटी आ रही है, मतलब सिलेक्टर स्विच खराब है। उसी के साथ साथ जैसे थ्री पे अगर सिलेक्ट करते हो तो तीनों में आना चाहिए कंटिन्यूटी। अगर एक में कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है तो मतलब उसका मतलब वो भी खराब है। जैसे अभी मैं जीरो पे रखता हूँ और जैसे जहाँ से हम फेज दे रहे हैं और बाद में जहाँ से फेज आउट कर रहे हैं वहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, तो तीनों पे जैसे कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, इसका मतलब सिलेक्टर अभी ओके है। अभी मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ वन पे। वन पे सिलेक्ट करने के बाद में इसमें कंटिन्यूटी एक ही पे आना चाहिए। तो जैसे पहले पे किया है उसमें नहीं आ रही है, दूसरे पे नहीं आ रही है, और जो इसका सबसे पहला पॉइंट है उस पर आ रही है, मतलब हमारा जो अपर साइड है तो यही से हमारा फेज जा रहा है ऊपर के साइड में, तो इसमें कंटिन्यूटी आ रही है और दो इसमें नहीं आ रही, मतलब सिलेक्टर बराबर है। इसको टू पे भी रख के एक बार इसमें सेट कर लेता हूँ, देखते हैं इसमें दोनों टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आनी चाहिए, क्योंकि मैंने दो एलिमेंट का सेट किया है ऊपर और मिडल का, और थर्ड इस पे नहीं आना चाहिए। तो एक बार चेक करके देखता हूँ, देखिए अपर के इस पे आ रही है और मिडल के इस पे आ रही है और बॉटम के इस पे नहीं आ रही है इसमें, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा सिलेक्टर ये ओके है। इस प्रकार हम सिलेक्टर स्विच कैसे चेक करते हैं हमने देखे। अभी हम इसमें देखेंगे थर्मोस्टेट हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, एक बार देख लेते हैं। जैसे थर्मोस्टेट के एक सप्लाई पे मैंने एक पिन रखी है, उसके बाद में जैसे मैं थर्मोस्टेट पे एक तरफ पिन रखता हूँ और दूसरी तरफ मैं इसको चेक कर लेता हूँ थर्मोस्टेट पॉइंट को। थर्मोस्टेट के पॉइंट को यहाँ पे डालना मुश्किल हो रहा है, इसलिए मैं जैसे यहीं से वायर ये ऊपर जा रहा है थर्मोस्टेट में सीरीज के इसमें, और वहीं से आउट होकर हमारे एलिमेंट में आ रहा है। तो एक बार ये वायर से हम चेक कर लेते हैं। देखिए थर्मोस्टेट पे भी कंटिन्यूटी आ रही है, मतलब थर्मोस्टेट हमारा ओके है। अभी हमें जैसे टाइमर देखना है तो टाइमर हमारा स्टार्ट है या नहीं है वो एक बार चेक कर लेंगे। तो टाइमर का जैसे यहीं से एक पॉइंट जा रहा है, ये वाला पॉइंट, ये पॉइंट पे रख के हमारे आगे वाले पॉइंट पे चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा टाइमर भी ओके है। तो इस तरीके से कंटिन्यूटी की मदद से हम इसमें चेक कर सकते हैं। जैसे हमारा सिलेक्टर हमारा ऑन है, हमारा जैसा टाइमर हमारा है, उसके बाद में जैसे टाइमर है, उसके बाद में थर्मोस्टेट है, ये सारे हमारे जो लगे हैं वो प्रॉपर है या नहीं है। इस कंडीशन में ऐसा भी हो सकता है otg के कंडीशन में कहीं-कहीं दो थर्मोस्टेट भी लगे हो सकते हैं। अगर ये सब डिपेंड होता है हमारे कस्टम डिज़ाइन पे, अगर कस्टम हम कैसे इस तरीके से इसे बना रहे हैं। अभी जैसे मैंने आपको एलिमेंट दिखाया इसमें जो लगे हुए हैं, तो इस तरीके का इसमें एलिमेंट लगा हुआ है। तो ऐसे यू तरीके के एलिमेंट हमें मिल जाते हैं। इसमें साइजेस में काफ़ी डायमेंशन चेंज हो सकते हैं, पर डिपेंड करता है कितना बड़ा oven है उसके हिसाब से डायमेंशन चेंज होंगे, उसके हिसाब से इसमें लेंथ भी चेंज होंगी। तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने इसका वर्किंग देखा है, उसके बाद कितने पार्ट्स लगे हुए और पार्ट्स जैसे लगे तो उसका टेस्टिंग भी देखा है। टेस्टिंग तो इसके कंटिन्यूटी टेस्टर से ही टेस्ट हो जाता है, उसके बाद में आप सीरीज लैम्प से भी चेक करना चाहते हो तो कर सकते हैं, पर कंटिन्यूटी टेस्टर एक सेफ उसमें जैसा ऑप्शन रह सकता है चेक करने के लिए। और जैसे ये हमने जो हमने otg देखा है, Pizza Oven जिसे कहते हैं, ये कमर्शियल रेंज का है, तो ये कमर्शियल टाइप का oven है हमने जो कंसीडर किए हैं। तो इस प्रकार हमने वर्किंग कंप्लीट की है। उसके बाद में पार्ट्स है और पार्ट्स किस तरीके से लगे हुए हैं, देखिए पार्ट्स इसमें चेंज हो भी सकते हैं, कोई पार्ट्स बढ़ भी सकते हैं, कोई पार्ट्स कम भी हो सकते हैं, या हो सकता है हमें उस चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं है, या मैंने कस्टम उसे जिस तरीके से बनाया उस तरीके से इसमें पार्ट्स बढ़ते भी है और घटते भी है। तो इस तरीके से हमने टेस्टिंग भी देखी है। धन्यवाद।
हमारे इंस्टीट्यूट में हम training भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे home appliance repairing and maintenance में AC, fridge, washing machine, oven, geyser, chimney, water purifier, gas stove, ये सारे अप्लायंसेस का हम 100% प्रैक्टिकल के साथ में course कंडक्ट करते हैं। अगर आपको भी हमारे साथ में course अगर ज्वाइन करना है तो हमें कांटेक्ट कीजिए।